तो दोस्तों गार्गी पुरस्कार और बालिका प्रोत्साहन पुरस्कार सेशन 2024-25 के लिए ऑनलाइन फॉर्म भरना शुरू हो चुके हैं। तो आप गार्गी पुरस्कार के लिए ये ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरोगे, इसकी पूरी प्रोसेस इस वीडियो में आपको करके वो दिखाने वाला हूं। नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका अपना साथी RAJ GURU JI. तो दोस्तों गार्गी पुरस्कार का ऑनलाइन फॉर्म भरने से पहले आपको तीन चार खास बातों का ध्यान में रखना है और जिसे विशेषतः अपने दिमाग में वो बिठा लेना है। पहली बात तो ये है कि देखिए फिलहाल सेशन 2024-25 के लिए फॉर्म भरे जा रहे हैं, वो तीन तरह के फॉर्म भरे जा रहे हैं। पहला फॉर्म उन बालिकाओं के लिए जिन्होंने वर्ष 2023 में कक्षा 10वीं पास की थी और फिलहाल कक्षा 12 में अध्ययनरत है, तो उनके लिए तो यहाँ पे देखिए द्वितीय किस्त के लिए ये फॉर्म भरे जा रहे हैं। इसके अलावा यहाँ पे देखिए दूसरी ऐसी बालिका हैं जिन्होंने वर्ष 2024 में कक्षा 10वीं पास की थी और फिलहाल यहाँ पे कक्षा 12 में अध्ययनरत हैं, तो उनके लिए यहाँ पे प्रथम किस्त के लिए फॉर्म भरा जा रहा है। और इसके अलावा तीसरी प्रकार की वे बालिकाएं जिन्होंने वर्ष 2024 में कक्षा 12 पास की थी और फिलहाल वो किसी कॉलेज में अध्ययनरत हैं, तो उनके लिए बालिका प्रोत्साहन पुरस्कार है वो भरा जा रहा है। तो यहाँ पे कई बालिकाओं का मेरे पास बार बार मैसेज आता है कि पिछले साल जो पात्र बालिकाएं थी जिनको ये पैसा मिल गया, क्या उनको दोबारा ये फॉर्म भरना है क्या? जी हाँ, बिल्कुल दोबारा आपको फॉर्म भरना है यदि आप फिलहाल कक्षा 12 के अंदर है अध्ययनरत हैं तो। इसके अलावा दूसरी खास बात यह कि देखिए आप क्या करते हो कि फॉर्म भरने में काफी जल्दबाजी करते हो कि फॉर्म भरते ही हमारा पैसा आ जाएगा, तो फॉर्म भरने में आप जल्दबाजी बिल्कुल मत कीजिएगा, क्योंकि जल्दबाजी में आप कोई गलती कर बैठोगे आपको यह पैसा नहीं मिलेगा। और वैसे भी देखिए मेरे द्वारा नियमों के बारे में और बालिकाएं फॉर्म भरने में क्या क्या गलतियां करते हैं इसके लिए अलग से वीडियो बना रखी है। ये वाली वीडियो है जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आराम से देख लीजिएगा। अब कुछ साथी कह सकते हैं यार RAJ GURU JI अच्छी बात करो, आप तो हमें दूसरी वीडियो दिखाने के लिए मजबूर कर रहे हो। अरे भैया मजबूर नहीं कर रहा हूं, देखिए मेरा ये कर्तव्य है कि आपसे किसी प्रकार की कोई गलती नहीं, चाहते हुए आपसे कोई गलती नहीं, इसलिए आवेदन वाली फॉर्म में सारी जानकारी देना संभव नहीं होता है, तो फॉर्म भरने से पहले ये वीडियो आप जरूर है वो देखिएगा। इसके अलावा यहाँ पे तीसरी खास बात, बहुत सारे साथी मेरे से पूछें कि ये फॉर्म हम खुद ही भर सकते हैं क्या? बिल्कुल, आप अपने मोबाइल से, अपने घर के पीसी, लैपटॉप, कंप्यूटर से आसानी से भर सकते हैं। ना तो किसी कंप्यूटर सेंटर पर जाने की आवश्यकता है, ना किसी मित्र वाले के पास जाने की आवश्यकता है। बस बशर्ते जो आगे मैं प्रोसेस बता रहा हूं उनको आप यहाँ पे फॉलो कर लीजिएगा। इसके अलावा यहाँ पे देखिए चौथी खास बात, यहाँ पे देखिए जो फॉर्म भरने की लास्ट डेट है अभी तक 30 नवंबर 2024 तक है। लास्ट डेट से पहले पहले आपको ये आवेदन फॉर्म भरना, बाद में जरूरी नहीं है कि डेट बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी। चलिए आशा करता हूं कि इन चार बातों का आप खास तौर पे वो ध्यान रखेंगे। अब आप ये गार्गी पुरस्कार के लिए फॉर्म कैसे भरोगे, तो भैया इसके लिए सबसे पहले आपको शाला दर्पण की ऑफिशियल साइट पे आना होगा और यहां पे देखिए आपको तीन तरह के ऑप्शन दिखाई देंगे। किसी एक ऑप्शन पे आपको यहां पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद देखिए एक नया पेज है वो ओपन होगा, तो यहां पे इस तरह का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। अब यहां पर भी एक खास जानकारी मैं आपको बताना चाहूंगा।
अगर आप डायरेक्ट इस लिंक पे नहीं पहुंच पाते हो, जब आप गूगल पे गार्गी पुरस्कार के लिए यहाँ पे सर्च करते हो, लिंक आपके सामने नहीं आता है, तो आपको परेशान होने की कोई आवश्यकता नहीं है। आपकी सुविधा के लिए हमने हमारी साइट पे सभी डायरेक्ट लिंक है वो प्रोवाइड करवा दिए। करना क्या है, आपको हमारी साइट पे विजिट करना है। साइट का नाम है RAJ GURU JI dot com. जब साइट के होम पेज में थोड़ा सा आप यहाँ पे नीचे आओगे तो गार्गी पुरस्कार का एक ऑप्शन आपको मिलेगा, क्लिक कीजिएगा तो इस तरह से एक नया पेज आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे गार्गी पुरस्कार से रिलेटेड हर प्रकार की जानकारी भी आपको मिलेंगी और आपके आवश्यकता के अनुसार डायरेक्ट लिंक पे आपको मिल जाएंगे। किसी एक लिंक पे आपको क्लिक करना है अपनी आवश्यकता के अनुसार, तो डायरेक्ट आप इसी पेज पे वो आ जाओगे। अब यहाँ पे सबसे पहले आपको ये चेक करना है कि आप ये फॉर्म है वो कौन सी किस्त के लिए भर रहे हैं, दसवीं वाले फर्स्ट के लिए भर रहे हैं या सेकंड के लिए भर रहे हैं, तो उसी अनुसार आपको यहाँ पे ऑप्शन पे क्लिक करना है। यदि आप बालिका प्रोत्साहन यानी कक्षा बारहवीं पास जिन बालिकाओं ने कर ली है, अगर वो फॉर्म भरना चाहते हैं तो आपको बालिका प्रोत्साहन वाले लिंक पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे सबसे ऊपर आपको इसका स्टेटस है वो दिखाई देगा। जिस लिंक पर आप क्लिक करोगे उसी अनुसार है स्टेटस आपको दिखाई देगा कि भैया कौन से सेशन का है, कौन सी किस्त का है और कौन सा ये पुरस्कार है। तो उसी अनुसार आपको यहाँ पे अपने डिटेल डालनी है, जैसे बालिका का नाम, उसके माता पिता का नाम है, उसकी जन्म तिथि है, उसकी कैटेगरी है, उसके मोबाइल नंबर है, उसके यहाँ पे मेल आईडी है। अब यहाँ पर भी एक खास जानकारी मैं आपको देना चाहूंगा। देखिए यहाँ पर एक गलती होती है कि यहाँ पे जब भी डिटेल अपन डालते हैं तो एक एरर आ जाता है कि लॉगिन नहीं कर पाते हो कि आपके रोल नंबर, आपकी जानकारी गलत है। तो देखिए इसके गलत होने के कई कारण है, कोई एक कारण नहीं है जिसके बारे में हम अलग से वीडियो में बात करेंगे। आज फॉर्म भरने की प्रोसेस आपको मैं यहाँ पे बता रहा हूं। चाहे गई सूचना डालने के बाद आपको यहाँ पे देखिए प्रमाणीकरण वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे यहाँ पे क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे बालिका की डिटेल ओपन हो जाएगी। अब यहाँ पे देखिए सबसे पहले आपको अपनी जो जन्म तिथि है वो सिलेक्ट करनी है रिकॉर्ड के अनुसार। जन्म तिथि सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे देखिए नीचे आपको अपने स्कूल की इंफॉर्मेशन भरनी है। अब यहां पर भी देखिए आपको दो खास जानकारी देना चाहूंगा। देखिए ये जो फॉर्म यदि आप कक्षा दसवीं लेवल के लिए भर रहे हो तो यहां पे आपको दो चीजों की आवश्यकता पड़ेगी। सबसे पहले एक तो स्कूल के पीएसपी कोड या शाला दर्पण कोड। जो बालिकाएं प्राइवेट स्कूल में पढ़ रही हैं तो उनको तो पीएसपी कोड की आवश्यकता पड़ेगी, जो गवर्नमेंट स्कूल में फिलहाल पढ़ रही हैं उनको यहां पे शाला दर्पण कोड की आवश्यकता पड़ेगी। इसके अलावा एक आपके स्कूल के एसआर नंबर की आवश्यकता पड़ेगी और दोनों ही चीजों के लिए आप संबंधित स्कूल से आप संपर्क कर लीजिएगा, अपना एसआर नंबर ले लीजिएगा। लेकिन यहां पर भी एक शर्त है, देखिए स्कूल का जो पीएसपी या शाला दर्पण पोर्टल है वहां पर भी बालिका का जो रिकॉर्ड है, जो बोर्ड में रिकॉर्ड था, यानी आपकी जो मार्कशीट के अंदर आपका जो भी डिटेल्स आई है वो सेम के सेम होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि स्कूल के रिकॉर्ड में आपके नाम की स्पेलिंग अलग है, मार्कशीट में अलग है, तो भी यहां पे आप अपना फॉर्म है वो नहीं भर पाओगे। अब कुछ यहां पे देखिए बालिकाओं का यह कहना है कि जो प्राइवेट स्कूल वाले हैं वो भी इसके लिए पात्र हैं क्या? बिल्कुल, जिन्होंने 75% या इससे अधिक अंक प्राप्त किए हैं दसवीं में या फिर बारहवीं में, वो सभी प्रकार की बालिकाएं यहाँ पे हैं, इसके लिए पात्र हैं। लेकिन एक तो आरबीएसई बोर्ड है, एक स्वामी विवेकानंद जो मॉडल स्कूल है वही पात्र है, सीबीएसई वाले इसके लिए यहाँ पे पात्र नहीं। तो यहाँ पे अपनी डिटेल डालिएगा, फिर से आपको यहाँ पे प्रमाणीकरण करना। यदि डिटेल आपकी सही रहती है तो आपके यहाँ पे देखिए स्कूल का वेरिफिकेशन हो जाएगा। अब एक और खास बात आपको यहाँ पे बताना चाहूंगा, कुछ साथी कहेंगे हर गुरुजी हर एक बात पे खास बात बताना चाहता हूं, अरे यही तो RAJ GURU JI का फंड है जो समझाने की कोशिश कर रहा है। अब यहाँ पे देखिए कुछ बच्चियों का यह सवाल है कि हम कौन सी स्कूल की डिटेल डालें, कि जहां से हमने 10वीं या 12वीं स्कूल पास की वो डालें या फिलहाल जिस स्कूल में पढ़ रहे हैं वहां डालें। तो भैया फिलहाल जिस स्कूल में आप पढ़ रहे हो ना उसकी डिटेल डालें, न कि जिससे आपने पास की। अगर पास की वही सेम स्कूल है तो डाल दीजिएगा। अब यहां पर एक और खास बात है, खास बात यह है कि जो कक्षा 10वीं वाले उनको तो यहाँ पे पीएसपी कोड और ऐसा नंबर डालने, जबकि जो बारहवीं पास है बालिका प्रोत्साहन के लिए यदि आप भरने जा रहे हैं तो उनके लिए इन दोनों ही चीजों की आवश्यकता नहीं, क्योंकि उनका तो मामला कॉलेज लेवल का होगा। चाहे आप कॉलेज में पढ़ो या मत पढ़ो, चाहे पढ़ाई छोड़ दो, फिर भी आप इसके लिए आवेदन कर सकते हो। तो दोनों के अंदर है यहाँ पे थोड़ा सा ये फर्क आपको देखने को मिलेगा, बाकी प्रोसेस यहाँ पे सेम की सेम है। चलिए अब यहाँ पे अपने डिटेल वेरीफाई करने के बाद नीचे आपको अपने जन आधार की डिटेल डालनी है। अब जन आधार को लेके भी दो खास जानकारी मैं आपको बताना चाहूंगा। यहाँ पे दो चीजें आपको यहाँ पे डालनी है, क्या क्या, एक तो यहाँ पे अपने परिवार का जन आधार नंबर, दूसरा यहाँ पे देखिए हर एक परिवार के अंदर कई मेंबर होते हैं तो सबकी एक मेंबर आईडी होती है, तो बालिका की मेंबर आईडी भी आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा और अपने जन आधार को यहाँ पे वेरीफाई करना पड़ेगा। यदि आपकी डिटेल आपके जन आधार और आपके बोर्ड के रिकॉर्ड से मैच हो जाती है तो आपका जन आधार यहाँ पे वेरीफाई हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए जन आधार वेरीफाई नहीं होता, इसके भी कई कारण है, तो यहाँ पे एक दो खास बातें मैं आपको बताऊंगा। देखिए एक तो वेरिफिकेशन नहीं होने का यह कारण रहता है कि आपका जो जन आधार है ना उसके अंदर यहाँ पे आपका बैंक अकाउंट लिंक नहीं है। अब बैंक अकाउंट को लेके भी एक खास जानकारी आपको बताऊंगा। यहां पे देखिए दोनों ही तरीके से आप यहां पे अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके परिवार का मुखिया जो आमतौर पे अपनी महिलाएं होती हैं, अपनी माताएं होती हैं, तो उसका बैंक भी खाता वो मान्य होगा, या फिर बालिका का खुद का बैंक खाता है तो वो भी मान्य होगा। शर्त इतनी सी है कि बालिका का बैंक खाता भी अपने जन आधार के साथ लिंक होगा, तभी आप इसके लिए पात्र होंगे। अगर बालिका का खाता लिंक नहीं है तो नो टेंशन है, मुखिया के बैंक खाते में ये पैसा आ जाएगा। डिटेल डालिएगा, वेरीफाई कर दीजिएगा। यदि यहाँ पे डिटेल सही रहती है तो वेरीफाई हो जाएगा। यहाँ पे एक दिक्कत आती है, दिक्कत क्या आती है कि जैसे 10वीं वाली बालिकाओं की बात करें, मार्कशीट में जन्मतिथि कुछ और है और अपने जन आधार में जन्मतिथि कुछ और है, तो यहाँ पे भैया डेटा आप सही होने के बावजूद भी वेरिफिकेशन नहीं होगा, लेकिन डेटा तो सही नहीं है क्योंकि डीओबी है, यहाँ पे गलती है डीओबी के अंदर, तो वो आप जरूर चेक कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए इसके बाद जैसे आप यहाँ पे अपने डेटा को वेरीफाई करोगे तो ऑटोमेटिक यहाँ पे नीचे देखिए बैंक की डिटेल वो आ जाएंगे। अब बैंक की डिटेल को लेकर एक और खास जानकारी आपको बताना चाहूंगा। देखिएगा यहां पे क्या होता है कि अपने जन आधार से ऑटोमेटिक अपना बैंक खाता तो आ जाता है, इसमें अपन किसी प्रकार का कोई चेंज वो नहीं कर सकते। लेकिन मेरे देखने में यह है कि फिलहाल जो भी मेरे सामने जो समस्याएं आ रही कि यहां पे कैंडिडेट का जो बैंक खाता है ना वो तो एकदम सही आ रहा है खाता नंबर, लेकिन यहां पे आईएफएससी कोड और बैंक की जो ब्रांच है ना वो गलत आ रखी है। तो भैया ये खास तौर पे आप देख लीजिएगा, अगर यहां पे आपका आईएफएससी कोड आपकी बैंक ब्रांच गलत है तो आपका ये पैसा आपके बैंक खाते में नहीं आएगा। जल्दबाजी मत कीजिएगा कि चलिए यार हमने तो यहां पे डाल दी, अपनी आंखें फाड़ फाड़ के देख लीजिएगा कि अपनी बैंक डिटेल है सारी सही है। सबसे इंपॉर्टेंट जानकारी, और सारी डिटेल गलत हो कोई फर्क नहीं पड़ता, गलत डाल दीजिएगा अगर गलत डालने से वेरीफाई हो जाती है तो, लेकिन बैंक की डिटेल आपकी हंड्रेड परसेंट सही होनी चाहिए, क्योंकि पैसा तो बैंक अकाउंट में ही आना, तो अगर वो सही नहीं होगी तो आपका पैसा नहीं आएगा।
तो ऐसे में भैया यहाँ पे है, अगर आपके सामने इस प्रकार की समस्या आती है, आपकी बैंक डिटेल सही नहीं आ रही है, उसका आईएफएससी कोड है, उसकी ब्रांच है या फिर आपका अकाउंट नंबर है, तो सबसे पहले आपको अपना जन आधार अपडेट करवाना है। और जन आधार को अपडेट होने में भैया 10 से लेकर 15 दिन का टाइम लग जाता है, लेकिन ये एक दिन में भी हो जाता है। एक दिन का तरीका आपको मैं यहाँ पे बताऊंगा क्या करना है। जन आधार को अपडेट करवाते अपने गांव के सरपंच के पास जाना है, उन क्योंकि उनके पास भी जन आधार के पहले स्टेप की वेरिफिकेशन की आईडी होती है, ठीक है, ग्राम पंचायत लेवल के ऊपर उनसे वेरीफाई करवा लीजिएगा, वो तो गांव में ये कर देगा अगले दस मिनट के अंदर। और फिर आप अपने ब्लॉक लेवल या अपनी तहसील लेवल पर भी जन आधार का एक कार्यालय होता है, वहां पे टकाटक या तो व्यक्ति के जाएगा, नहीं अपने सरपंच से फोन मरवा दीजिएगा कि भैया हमने वेरीफाई किया, जल्दी से इसे वेरीफाई कीजिएगा। तो मात्र आधा घंटे के से पहले पहले आपका काम हो जाएगा अगर आपकी थोड़ी जान पहचान है, अन्यथा तो भैया मैंने बता दिया कि दस पंद्रह दिन का समय लगेगा। जब आपका जन आधार पूरी तरह से अपडेट हो जाए, ये नहीं कि आज हमने यहां पे कॉल कर दिया और उधर से भी हाँ भैया वेरीफाई होगा, नहीं, पहले उसका वेरिफिकेशन आपको चेक करना अपने जन आधार में लॉगिन करके कि भैया बैंक अपडेट हुआ कि नहीं हुआ। उसके बाद आपको ये फॉर्म भरना, फाइनली फॉर्म को आपको यहां से सबमिट कर देना है। सबमिट का बटन आपको यहां पे देखने को मिलेगा। जैसे ही आपका फॉर्म फाइनल सबमिट हो जाएगा उसके बाद किसी प्रकार का कोई करेक्शन नहीं कर पाओगे फिलहाल की स्थिति में। हालांकि गलती हो गई है तो फिर आपको यहां पे संबंधित डिपार्टमेंट मौका है वो देगा, इसके लिए आपको चार पांच महीने का वेट कर, पिछले साल के अभी लास्ट वाला महीना ना उसके अंदर अपडेट का मौका दिया था। तो अगर गलती हो गई टेंशन मत लीजिएगा, फॉर्म अपडेट करने का मौका मिलेगा, जिसकी जानकारी इसी तरह से वीडियो के माध्यम से आपको देने वाला हूं। हमारे चैनल पर भी दूंगा, हमारे जितने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, ट्विटर है, टेलीग्राम, व्हाट्सएप चैनल, सब पे मैं आपको दे दूंगा, ताकि बालिकाओं को किसी प्रकार की परेशानी नहीं। चलिए, इतना होने के बाद आपको अपने फॉर्म है वो प्रिंट करना है। प्रिंट का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, pdf file में भविष्य के लिए सुरक्षित रख लीजिएगा। इसको आपको कहीं पर भेजने की आवश्यकता नहीं है, बस अपनी जेब में डाल लो या अपने जो भी रिकॉर्ड रखते हो घर में उसमें डाल लो, आपका काम कंप्लीट हो गया। एप्लीकेशन नंबर बिल्कुल सावधानी पूर्वक आपको सुरक्षित वो रखना है, क्योंकि इसकी आवश्यकता भविष्य में आपको यहां पे पड़ने वाली। बस आपका काम होगा, फॉर्म बस इसी तरीके से भरा जाएगा। लेकिन चलते चलते एक और खास जानकारी देना चाहूंगा। आप कुछ साथी कहेंगे यार गुरुजी बहुत खास बात बता दो, अरे अपना तो यही है, बस प्रक्रिया चलती रहती है। खास बात यह है कि देखिए कुछ समय बाद में यहां पे ऑनलाइन ही गार्गी पुरस्कार या बालिका प्रोत्साहन पुरस्कार के सर्टिफिकेट विभाग जारी करेगा, तो आपको डाउनलोड करना है और उसका एक निश्चित समय होता है। देखिए लास्ट डेट जाती है उसके बाद फॉर्म भरते हैं तो कई बार उनका सर्टिफिकेट नहीं आता क्योंकि वो डेट चली जाती है। तो जैसे ही यहाँ पे लिंक एक्टिव होगा तो आप अपना सर्टिफिकेट डाउनलोड कर लीजिएगा। फिलहाल तो शायद पिछले सेशन का सर्टिफिकेट का ये ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा, तो आप अपडेट रहिएगा साइट के ऊपर भी, और मैं भी इसकी जानकारी आपको यहाँ पे देता रहूंगा। बस अगर वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, हो सके तो ये जानकारी अपने दोस्तों के साथ वो जरूर शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।